Hello friends, welcome back to my gardening channel. Friends, आज की वीडियो का टॉपिक जो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि हम में से हर कोई चाहता है कि वो ढेर सारी सब्जियां लगाए, लेकिन अक्सर जगह की किल्लत की वजह से हम ये चीज़ नहीं कर पाते। मैं यहाँ आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। मेरे पास एक बहुत ही छोटी सी क्यारी है जैसे कि आप देख सकते हैं, और जो सब्जियाँ हम ज़मीन में ग्रो करना चाहते हैं, जिसे हमें बहुत सारी फ्रूटिंग चाहिए होती है, हम कैसे थोड़ी सी जगह में ज़्यादा से ज़्यादा सब्जियाँ उगा सकते हैं, यही हमारा आज का टॉपिक रहेगा। मेरी इस छोटी सी क्यारी में मैंने शिमला मिर्च लगाई हुई है और करेले की बेलें लगी हुई हैं इसमें। इसके अलावा कद्दू भी लगाया हुआ है, खीरे की बेल है पीछे की तरफ, अभी मैं आपको दिखाऊंगी। और जो काली तोरी होती है वो है, और ये आप देख सकते हैं ये ज़ुकीनी का प्लांट है, इसके पीछे ये चिली प्लांट्स हैं और इसके साथ ये बहुत ही बड़ा सारा जो है ये बैंगन का पौधा है। अब सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बेल वाली सब्जियों की। चूँकि देखिए ये वर्टिकली हम ग्रो कर सकते हैं तो इसको हमेशा आप अपनी क्यारी में पीछे की तरफ लगाइए। मेरे पास ये क्यारी में पीछे की तरफ कोई दीवार या सपोर्ट नहीं है, इसलिए मैंने रस्सियों की मदद से जो है जो बेलें लगाई हुई हैं उनको ऊपर टाई किया हुआ है। और उसके अलावा ये जो बैंगन का पौधा है ये आप देख सकते हैं, चूँकि ये बहुत बड़ा हो जाता है, बहुत ही बुशी हो जाता है, इसको काफ़ी स्पेस चाहिए होती है, तो ये मैंने एक साइड पे करके लगाया हुआ है। और चूँकि ये पौधा ज़मीन में है तो आप देख सकते हैं इस पे बहुत ही ज़बरदस्त फ्रूटिंग हो रही है। और कोई भी वक्त ऐसा नहीं होता कि जब मेरे पास ये बैंगन जो है ये रेडी ना हो। मतलब अगर मैं दो तीन हार्वेस्ट कर लेती हूँ तो दो तीन रेडी हो रहे होते हैं और उसके साथ ही छोटे छोटे और बैंगन लग रहे होते हैं। इन शॉर्ट के ये एक ही पौधा जो है ये मेरी जितनी भी रिक्वायरमेंट है बैंगन के प्लांट की, उसके लिए ये बहुत ही ज़्यादा होता है। अब यहाँ पर ये आप देखिए मैंने तीन से चार जो हैं ये बेलें लगाई हुई हैं। ये करेले की बेल है, ये काफ़ी स्पीड के साथ ग्रो करती है और अगर देखा जाए तो इससे भी आप एक अच्छी जो सब्ज़ी है वो हार्वेस्ट कर सकते हैं। मतलब अगर वन के जी के करीब उतर जाता है तो ये आपकी नीड के लिए सफिशेंट होता है। अब यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, ये खैर मैंने फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया है, वैसे भी मैं हमेशा आप लोगों के साथ शेयर करती रहती हूँ जो भी सब्ज़ी मैं पहली दफ़ा लगाती हूँ। एक तो वो थे जो ख़रबूज़े की एक बेल थी और उसके अलावा ये मेरा एक ज़ुकीनी का प्लांट है। ये वाला मैंने खैर पॉट में लगाया हुआ है, इसके साथ ही मैंने एक क्यारी में भी लगाया हुआ है। ये जो पॉट वाला था उसमें तो बहुत ही ज़बरदस्त सी फ्लावरिंग भी शुरू हो चुकी है। ये देखिए बैंगन के पौधे पे बहुत ही ज़्यादा जो है बैंगन लगे हुए हैं। मैं एक बहुत ही ज़बरदस्त सा हार्वेस्ट कर चुकी हुई हूँ। अब ये जो फ़िलहाल मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ ये वीडियो शेयर की जाए तो इसलिए मैं इसको भी आपको दिखा रही हूँ।
तो फ्रेंड्स, ये जो बेल वाली सब्ज़ियाँ होती हैं, हम इन्हें कितना भी अगर हम बात करें कि अच्छे साइज़ के पॉट में ग्रो करें या हम इसको क्रेट में ग्रो करें, कोई बहुत बड़ा सा क्यारी ले लीजिए उसमें ग्रो करें, वो आप जितनी भी एफ़र्ट करते हैं उसकी बजाय अगर आपके पास थोड़ी ज़मीन है तो आप इसको ज़मीन में ग्रो करें तो रिज़ल्ट्स बिल्कुल ही डिफरेंट मिलते हैं। बस सिर्फ आपको ये देखना होता है कि वो कौन से प्लांट्स हैं जिनको हम साथ ग्रो कर सकते हैं। हमेशा बेल वाली सब्जियों को बैक पे ग्रो कीजिए और जो दूसरे प्लांट्स होते हैं उसको आप इसके सामने ग्रो कीजिए, तो आपको कभी भी मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ता। अब ये आप देख सकते हैं कि ये जो मेरे पास इस वक्त खरबूजे की बेलें हैं, मैंने इसको नीचे ग्रो करने के बजाय जो है एक स्टिक की मदद से ऊपर की तरफ को ग्रो किया हुआ है। अब जब मुझे लगेगा कि इस पर कुछ फ्रूट लग गया है और अगर मेरे पास नीचे स्पेस हुई तो मैं इसको नीचे की तरफ छोड़ दूँगी, वरना यह है कि मैं फ्रूट को सपोर्ट दे करके इसी प्लांट, ये जो काफ़ी लंबी एक मैंने स्टिक लगाई हुई है, उसी के साथ उसको हैंग रहने दूँगी। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही छोटी सी वीडियो आई होप आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। इसमें सिर्फ हम इस इस चीज़ के बारे में बात कर रहे थे कि कैसे हम जो है ज़्यादा से ज़्यादा सब्जियां जो हैं वो बहुत ही थोड़ी सी स्पेस में लगा सकते हैं। यानी कि आप एक्स्ट्रा प्लांट्स मत लगाइए, आप सिर्फ अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से प्लांट्स लगाइए तो बहुत ही थोड़ी जगह पर बहुत ही वैरायटी की सब्जियां आप ग्रो कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि मेरी इस छोटी सी क्यारी के अंदर आपको हरी मिर्च भी देखने को मिलेगी, शिमला मिर्च है, बैंगन भी लगे हुए हैं, करेले हैं, कद्दू की बेल है और बैक साइड पे काली तोरी की बेल है और इसके अलावा ज़ुकीनी के प्लांट्स लगे हुए हैं। तो ये सब मैंने इस छोटी सी ही जगह पर ग्रो किए हुए हैं और मुझे बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिल रहा है। मैं टाइम टू टाइम हार्वेस्ट करती ही रहती हूँ इन चीज़ों की। ज़ुकीनी के अभी तक मैंने हार्वेस्ट नहीं की, इसके अलावा अभी तक मुझे ये भी पता नहीं चला कि जो ख़रबूज़े की बेल है वो क्या रिज़ल्ट देगी। बहरहाल जो भी रिज़ल्ट रहेगा मैं आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँगी और आई होप कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर फ्रेंड्स आप मेरे चैनल पर पहली दफ़ा हैं तो चैनल को लाइक करना हरगिज़ मत भूलिएगा ताकि आने वाली नई वीडियोस आपको मिलती रहें। सो सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपके फ्रेंड्स हैं तो उनके साथ शेयर भी कीजिएगा। See you in the next video, till then happy gardening.